फ्रैक्शनल पार्ट एक्स आ गया, फ्रैक्शनल पार्ट फ़ंक्शन आ गया। क्या करना होता है फ्रैक्शनल पार्ट फ़ंक्शन में? एक्स जो होता है, आप ऐसे एक्सप्लेनेशन दीजिए कि देखो, कोई भी हमारा एक्स नंबर है, चाहे वो इंटीजर हो चाहे नहीं हो, अल्टीमेटली तो greatest integer of x plus fractional part of x के बराबर ही होता है उसका सम। तो यहाँ से जो फ्रैक्शनल पार्ट एक्स निकल के आया वो क्या आया? X minus greatest integer of x. तो आप इसके अंदर पुट करिए। अब जैसे ही फ्रैक्शनल पार्ट फ़ंक्शन आए, ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन आए, मॉडुलस फ़ंक्शन आए, एल एच एल और आर एच एल अलग अलग कैलकुलेट करने होते हैं। तो x tending to zero negative क्या होगा? X minus greatest integer of x tan x minus greatest integer of x, zero negative. जब आप जीरो नेगेटिव पुट करोगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे? X माइनस ज़ीरो नेगेटिव का मतलब क्या है कि जीरो से थोड़ी सी छोटी value, tan x minus zero negative. तो जीरो नेगेटिव का मतलब होता है जीरो से थोड़ा छोटा, तो यहाँ पे माइनस वन आने वाला है और माइनस वन से वो आगे एक और माइनस लगा हुआ तो प्लस वन हो जाएगा, x plus one tan x plus one, ठीक है। और x क्या है हमारा जीरो को टेंड कर रहा है, तो अल्टीमेटली ये बनेगा one upon tan one, one upon tan one, ठीक है। अब यहाँ पे आप जीरो पॉजिटिव को अप्रोच करो, x tending to zero positive, x minus zero positive, tan x minus zero positive. तो जीरो पॉजिटिव पे कितना होगा? जीरो, ठीक है। जीरो पॉजिटिव का वैल्यू जीरो होगा, तो अल्टीमेटली इस पे आ जाएगा, और x जीरो को टेंड कर रहा है तो tan x upon x one होता है। यहाँ से वन अपॉन टेन वन आ रहा है, यहाँ से वन आ रहा है, तो यहाँ पे भी लिमिट आपकी एग्जिस्ट नहीं करेगी, limit does not exist. Main जो था हमें ये समझाना होता है कि फ्रैक्शनल पार्ट एक्स देख के घबराना नहीं है, इस तरह का कुछ करना होता है, उसके बाद एल एच एल और आर एच एल अलग अलग कैलकुलेट करने होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें अगर आप एक्सप्लेनेशन देते रहोगे बच्चे को तो, तो मतलब बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आती रहेगी।